दोस्तों, आज की हमारी वीडियो एक सदाबहार खूबसूरत फूल वाले पौधे पर है, जिसके फूलों में बहुत मीठी खुशबू आती है, इसलिए इसे गंधराज के नाम से जाना जाता है। आज की वीडियो में आपको एक ऐसा लिक्विड फर्टिलाइजर बताएंगे जिससे आपके गंधराज का पौधा फूलों से लदा रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है karamveer, आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel rooftop gardener karamveer। चलिए जानते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Rooftop gardener karamveer channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट गार्डनिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, ये हमारा gardenia gandhraj plant है जिसे हमने 12 इंच के पोट में लगा रखा है और इसकी पोजीशन आप देख ही सकते हैं। पूरा plant फूल और कलियों से भरा हुआ है। गंधराज gardenia plant अपनी खुशबू के लिए जाना जाता है। इसके फूलों का आकार गुलाब के फूलों जैसा होता है। अगर इसके फूलों पर पानी का फुहारा डाला जाए तो इनके फूलों का रंग बदलने लगता है। दोस्तों, इसे सफ़ेद गुलाब के नाम से भी जाना जाता है। इसके फूलों का साइज गुलाब के फूलों से भी बड़ा होता है, जो देखने में बहुत सुंदर लगता है। अभी बात करते हैं इसकी केयर और फर्टिलाइज़र की, जिससे आपका gardenia gandhraj फूलों से भरा रहेगा और अच्छे से ग्रो करेगा। Tip number one, it required full sunlight. दोस्तों, gandhraj plant को फुल सनलाइट की ज़रूरत होती है। आप इसे ऐसी जगह रखें जहां चार से पाँच घंटे की डायरेक्ट सनलाइट आती हो। Tip number two, well drain acidic soil. इसकी मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए। मिट्टी में नमी मॉइस्चर बनाए रखें। ओवर वाटरिंग ना करें। जब आपको गमले पॉट की ऊपर की एक इंच की मिट्टी सूखी दिखे तभी पानी डालें। गंधराज gardenia plant को एसिडिक सॉइल पसंद है। मिट्टी का पीएच लेवल पाँच से छः के बीच होना चाहिए, तब आपका plant अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। अब बात करते हैं इसके फर्टिलाइज़र की। दोस्तों, क्योंकि gandhraj plant को एसिडिक सॉइल पसंद है, इसलिए आप इसमें कॉफ़ी ग्राउंड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करें। इसके लिए सबसे पहले आपको एक गिलास में पानी लेना है, जैसा आप देख रहे हैं। ये नॉर्मल कॉफ़ी का पैकेट है जो हम घर में कॉफ़ी बनाने में इस्तेमाल करते हैं। अब आपको एक गिलास पानी में लगभग आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर मिक्स करना है, जैसा आप देख रहे हैं। ध्यान रहे, एक गिलास पानी में आधा चम्मच या उससे भी कम कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल करें। एक गमले के लिए इतना फर्टिलाइज़र काफ़ी रहेगा। अच्छे से कॉफ़ी पाउडर को पानी में मिक्स करें। हमारा फर्टिलाइज़र तैयार है। दोस्तों, इस फर्टिलाइज़र के इस्तेमाल से आपका gandhraj plant फूलों से भर जाएगा। आप इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल महीने में एक बार करें। हमारा फर्टिलाइज़र तैयार है। अब आप इस लिक्विड को अपने plant के चारों तरफ सॉइल में डालें, जैसा आप देख रहे हैं।
दोस्तों, gardenia gandhraj plant के लिए ये फर्टिलाइज़र बेस्ट है। इसके अलावा आप महीने में एक बार मिट्टी में ऑर्गेनिक कंपोस्ट जैसे गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करें। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.